थम जाएगा लब जिहार, जागो हिंदू की बेटियां, खो रहा है संसकार, ए हिंदू की बेटियां, तु सरसदी तु काली है, तु ही तो शेरावाली है, शेरे नी बन के दहार, ए सनातनी बेटियां, सबका यही कहना है, कि मेरा अब्दूल ऐसा नहीं है, और बाद में फ्रीज में पाई जाती है, बाद में शाक्षी के तरह, कूच-कूच के मार दी जाती है, तो सारी जितनी है ना, सब यही कहती है, कि हमारा अब्दूल ऐसा नहीं है, हमारा अब्दूल ऐसा नहीं है, जब ब कर में तेरा धर्म परिवर्तन कराता जो जो धर्म से खेले बनके अधर में सीधे उसका सीना फार सुखोने ना दे संसकार ए सनातनी बेटियां प्यार को पूजा की तरह मरम अगर देखा जाए तो जसे की दआपर यूख से ए हैं स्रीक्रियुटन ने भी किया मीडा ने भी किरिखिया भर सारे हमारी माथा स прок्राइब मायरी मारी आ इख मने प्यार की परिवाशा अभी तक इतियास वह गवाया इतن शीन ऑन्होंने जो पर वहीं चीज हमारी बेटियों के साथ भी है कि आप भी अपने परिवार के दारे में अपने धर्म के दारे में अगर रहना सीख ले यह जब किया श्तूरी बनी मुवी मैंदेखी तो मेरा हाँ मेना तो खुन खॉल गया था कि इस तरह से उसमें जो वॉर्ड है ऑक चीज को देखी हूं कि तुम्हारा भगवान तो हीम्द किया कर सकता है तुम्हारा भगवान तो जब सीता का हरण हुआ तो रám दुसे से हलप मांगा जब स्थी माता का धहन हुआ तो संकर जी वो ले कर के तुम्हारा डरते-दृत, वो तुम्हारा क्या help करेंगे कहीं न कहीं हमारे भगवान का हमारे धर्म का मतलब अपमान हो रहा है हम अपने धर्म के लिए अवाज उड़ा रहे है हम अपने बेहन बेटियों के लिए वाज उचा रहे है Ukraine बेहन बेटियों के साथ कुछ भी सरयाम होता रहे और आप लोग इसी तरह से तमाशा बनके देखते रहेंगे और तमस्कार मेरा नाम सुभम कृष्णा है देश में आयदीन जो है कभी लब जिहाद का मामला आता है कभी हिंदू मुस्लिम से रिलेटेड कोई ना कोई घटना ह पती रहती है इन तमाम मुद्व पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सिंगर सीख हसी नातूर बहुत स्वागत है आपका भी और तमाम दर्शकों को मेरा अप्रणाम है आपको डर नहीं लगता है आप हिंदूत्व के परती गाना होना गाते रहती ये सिप एक धर के लिए गाना मशना गाती रहती दर्व है नहीं लगता अचा एक बात बताई कि अपने लिए जो काम हम कर रहे है अपने बहुत परकार देख रहे हैं ऑसे और किससे हम डर्म के लिए प्रवाइब दोष्टी प्यार करता है उसके बाद पिर अपना पहचान बताता है कि मैं मुसलमान हो तुम्हें भी धर्म परिवर्तन करना होगा जो ऐसा करता है मैं उसे सबसे घटिया मानती हूँ जो आज कल देख रहा है कि मैं करला स्टोरी देखी थे गाना जब मेरे सोच में था तो करला स्टोरी मुवी देखने के बाद एक भाई है करनी से नगा उन्होंने कहा कि इतना मुद्दा पर सब आवाज उठाता देखिए इ लेकिन इन सब चीजों से जुरा हुआ कोई गाना अभी तक नहीं बना है आस्टर्ज की बात है तो मैंने सुचा कि चलो भोजपूरी में नहीं आवाज उठाती रहती है हां मुझे लगा कि नहीं चलो वह लोग नहीं उठा है तो क्या हुआ हम लोग एक हिंदी सौंगी डा जो जानते हैं वहीं तक्सीमित हैं हम चाहें ऐसा करें कि जिससे पुरा देश उसको सुन सके तो हम हिंदी में सौंग को मैं और सावन जी मिलकर के लिरिक्स म्यूजिक देख सावन जी दिये और गाने को मैंने इस गाया और वह इस गाने में बहुत मेहनत की हूँ मैं कि कम से तो डर किस बात की है, हम अपने धर्म के लिए आवाज उठा रहे हैं, और हमारे बेहन बेटियों के साथ कुछ भी सरयाम होता रहे हैं, और आप लोग इसी तरह से तमाशा बनके देखते रहेंगे, और जो बड़े-बड़े राजनिता हैं, जो वोट के टाइम में राजनिति पहलाते हैं, हिंदू, मुस्लीम, बहुत सारी चीजे करके ताकि किसी तरह, और जब बात कोई आती है, जब जन्ता के लिए, या फिर हमारे सपोर्ट में खरे होने की बात आती है, तो सब चुपी साथ देते हैं, लोग आपको हिंदू सेर नहीं कह सकते हैं? आप लोग बिल आए गालब जिहार, जागो हिंदू की बेटियां, खो रहा है संसकार, ए हिंदू की बेटियां, तु सरसदितु काली है, तु ही तो शेरावाली है, शेरे नी बन के दहार, ए सनातनी बेटियां, शेरे नी बन के दहार, जागो हिंदू की बेटियां, जिस गौमा की रक्षा हम करते उसी की मांस को खाता जो लब जिहाद के चकर में तेरा धर्म परिवर्तन कराता जो जो धर्म से खेले बनके अधर में सीधे उसका सीना फार सुखोने ना दे संसकार ए सनातनी बेटियाँ शेरनी बनके दहार ए सनातनी बेटियाँ थम जाएगा लब जिहार ए हिंदू की बेटियाँ बहुत बढ़िया जा गाना किसने लिखा है गाना साबन जी ने लिखा सुरुरि पृटाप सावन जी सामए Vaticy और उन्होंने लिखा भी है. उन्होंने ही दिया है. और मैं सिविधाने का ता मक्राम है. अच्छा लोग कहेंगे कि सीका स् हराज् को प्यार की खिलाफ है क्या है? और महबत की खिलाफ है क्या? नहीं है, ऐसा नहीं है. प्यार महबत मैं तो प्यार को समझते हूं कि प्यार बहुत जो लोग सचे दिल से प्यार करते हैं प्यार को पूजा की तरह मरा अगर देखा जाए तो जिसे कि दौपर्यूग सही है मेरा ने भी किया किया मेरा बहुत सारी इसकी है तो स्याहरा किया प्यार की परिवाशा अभी तक इतिहास हो गवाफ है उन्हों 10 परिवासा दी की ने जो रहे हैं नहीं मिलना का chodzi कर द bowling happens कि बार किना कि है प्रि थे या defendant हो अगर को यह चोफ स हम दिए है तो कई जो उसे जैसे अभी लव जिहाद की बात है तो इसमें साब पता चलता लव जिहाद का मतलब यह है कि लड़की को वेस बदल के जैसे आप देखे होंगे जिस तरह से शीता मया को हरन करने के लिए रावन आये थे वेस बदल के ही आये थे और जब तक वो अपने लक्षमन कि उनके साथ उनको हरन करके ले जाया गया बहुत सारी तकलीफे उन्हें हुआ और बढ़िया थर्क दिया आपने तो वही चीज हमारी बेटियों के साथ भी है कि आप भी अपने परिवार के दारे में अपने धर्म के दारे में अपने समाज के दारे में अगर रहना सीख ल जही कि कि यह प्यार नहीं है तो आपके हर चीजसे उसको प्यार होना चाहिए ना कि बत्स कि तुम मेरी अर। लए तुम्हारे जाया करने पर मजबूर करता है तो आप ना करने का आ ईडिया तो आपना आइडिया कहां से रहता है। और केरला स्टोरी की बात चल लए थी, मुवी हम नहीं देखे थे, और कुछ लोग बोले थे कि मुवी बहुत अच्छा है, मेरे करनी सेना का भाई है, महामंत्री है हो, संगठन महामंत्री है, नितिस कुमार सिंग नाम है उसका, तो वो ऐसे ही बैठे, बोला कि अभी तक अगलपूर या बिहार बहुत सारे मुद्दत तो यह जब केरला स्टोरी बनी मुवी मैं देखी, तो मेरा तो खुन खुल गया था, कि इस तरह से उसमें जो वर्ड है, मैं एक चीज को देखी हूं, कि तुम्हारा भगवान है, तुम्हारा भगवान क्या कर सकता है, तुम् कमजर दिखाया जा रहा है, मजाक बनाया जा रहा है, तो इस मजाक में कही न कहीं हम लोग भी दोस्टी है, हम लोग भी यह चीज करते हैं, हमारे बहने भी इस चीज को समझ नहीं पाती है, हमारे आविवावगगन है, जो अपने बच्चे को धर्म की अच्छे से सिक्चा पाते हैं कई न कई हमारे बीच भी एकता नहीं है जो हम अपने धर्म के परती जागरूख हो करके उस इसको बढ़ावा दे और अच्छे से लोगों के सामने यह करें कुछ कमजोरियां हमारी है उसी का फाइदा सब उठा रहा है और अगर यही कमजोरियां बनी रहेगी तो फ अचानक से आया थो उसो बाद मुझे और गुसा है उस वीडियो को देख करके खास करके उस लரके से जातहे है तो इस पर गुससा है तो सवाल उठाने वाला तो चैसे कुई आव घड़ रहा है कुछ घटना होती है आप बैट के चुप चाप देखते हैं आप यहां नाला लगाते हैं कि महिला हमारे समाज में देवी स्वरूप है महिलाओ को एक अपसब्द भी बोलना अपमांजनक भी बोलना बहुत बुरी बात हो जाती है उसके पीछे बहुत सारे लोग ऐसे आवाज उठाते हैं लेकिन जब बात आती है कि किसी का किसी के अत्याचार हो रहा है किसी का मडर कर दिया जाता है खुले आम और फिर भी सब के सब चुप हैं कहीं न कहीं हमारी समाज की कमजोरी है और यह गाना बनाने का तो परपस साक्षी के पहले ही था लेकिन यह होने के बाद मुझे लग रहा है कि हर किसी को आवाज उठाना चाहिए इसमें और हर किसी को इन सब घटनाओं को देख करके भी सीख लेनी चाहिए कि कोई आवाज नहीं उठापाता है अभी आपने पूला ना की डर तो मैं सोचते हो अगर इसी तरह से डर डर के सब सोच लें कि ऐसा होता है होने देते हम क्यों इस पच्रा में पढ़े सब तो अपनी सोचते हैं और उस चक्कर में होता क्या है ना कि हमारे साथ होता है तक हम वाज उठाते कि एक्सन नहीं लिया गया, आप रशासन कमजोर है, तो यह है, आप खुद जागरुक हो यह ना, तब सब को जागरुक हो ना पढ़ते हैं, चलते चलते आखिरी सवाल, जो हिंदू लग्या कहती है, मेरा वाला अब्दूल ऐसा नहीं है, उन्हें क्या कुछ कह तो सारी जितनी है ना, सब यहीं कहती है, कि हमारा अब्दूल ऐसा नहीं है, हमारा अब्दूल ऐसा नहीं जब बीट जाती है ना, तब तो वो देखने के लिए आने ही रहती है, उसके माबाब देखते हैं, उसके परिवार वाले देखते हैं, और उसके पहले उसे बहुत म ठीक है मतलब पता नहीं क्यों किसी के साथ उस तरह का न्याय हो और लोग इस तरह सरत है तो आप में भी मतलब जुन को गलत और सही का फर्क में उसे गुसा आता है कही न कहीं गुसा मुझे भी आया था जब मैं एक छोटा सा मुवी देखी तीन घंडे का मुवी देखी हूं तो उतना गुसा आया साक्षी का वो CCTV फुटेश देखी हूं तो उतना गुसा आया तो आप सब लोग को गुसा कैसे नहीं आ रहा आवाज क्यों नहीं उठा रहा है आखरी में उस गाना का दो लाइन में फिर से सुना खाऊं थम जाएगा लब जिहाद जागो हिंदू की बेटियां खो रहा है संसकार जागो हिंदू की बेटियां तू सरसुती तू काली है तू ही तो शेरावाली है शेरनी बन के दहार ऐ सनातनी बेटियां शेरनी बन के दहार जागो हिंदू की बेटियां बहुत बढ़िया तेले इन तमाम मुद्वों पर आप क्या कुछ होते हैं अब कमेंड में पर दिक्रिया जरूर रखें धन्यवाद